hello friends, मैं आदित्य और आपके अपने YouTube channel always study में आप सभी का स्वागत करता हूं। ये part 32 है, ठीक है। भौतिक विज्ञान से संबंधित सामान्य ज्ञान पे यह टॉपिक बात चल रही थी, तो उसी पे जो है बात हो रही है। चलिए हम लोग अपना क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। उससे पहले अगर आप Always Study पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर, ये सारी चीज़ें आप कर दिया करिए। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। हमारा क्वेश्चन है पूरक मात्रक, पूरक मात्रक का उदाहरण है। पूरक मात्रक को उदाहरण घन कोण है। पूरक मात्रक जो होता है वो घन कोण होता है। विकल्प सी आपका इसमें सही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से ताप की इकाई है। निम्नलिखित में से ताप की इकाई है। सेल्सियस भी ताप की इकाई है, केल्विन भी ताप की इकाई है, फ़ारेनहाइट, फ़ारेनहाइट भी ताप की इकाई है, ठीक है। इसलिए आपका विकल्प डी इसमें सही है, ये सभी, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रकाश वर्ष, प्रकाश वर्ष निम्न में से किस भौतिक राशि की इकाई है। ये चार विकल्प दिए गए हैं, चारों विकल्पों में पूछा जा रहा है इन चारों विकल्पों में प्रकाश वर्ष किस भौतिक राशि की इकाई है। तो दूरी की जो है भौतिक राशि जो है इकाई है, ठीक है। प्रकाश वर्ष जो है वो भौतिक राशि दूरी की इकाई है, ठीक। आ, इसमें विकल्प डी आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। न्यूटन प्रति किलोग्राम का मात्रक है। न्यूटन प्रति किलोग्राम मात्रक है, त्वरण का मात्रक है, त्वरण का मात्रक न्यूटन प्रति किलोग्राम है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। लंबाई की न्यूनतम इकाई है। लंबाई की न्यूनतम इकाई फर्मी मीटर है, फर्मीर, फर्मी, फर्मी मीटर है, फर्मी मीटर है। लंबाई की न्यूनतम इकाई फर्मी मीटर है। विकल्प बी इसमें आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दूर दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब बनता है रेटिना के पीछे। रेटिना के पीछे जो है दूर दृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब बनता है। प्रतिबिंब पीछे क्यों बनता है? दूर दृष्टि के कारण जो है रेटिना के पीछे प्रतिबिंब बनता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के लिए चश्मे में प्रयुक्त किया जाता है अवतल लेंस। अवतल लेंस प्रयुक्त किया जाता है निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के लिए चश्मे में प्रयुक्त किया जाता है अवतल लेंस। अवतल लेंस प्रयुक्त किया जाता है। विकल्प बी इसमें आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आइरिस के मध्य वाले छोटे छिद्र को कहते हैं पुतली।
आइरिस के मध्य वाले छोटे छिद्र को पुतली कहते हैं। विकल्प ए आपका इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानव नेत्र, मानव नेत्र में रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब सीधा होता है परंतु उल, उल्टा वाला प्रतिबिंब देता है। ठीक है, मानव नेत्र में रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब जो होता है वो सीधा होता है परंतु उल्टा वाला प्रतिबिंब देता है। ठीक है, उल्टा वाला प्रतिबिंब सीधा देता है, ये समझ लीजिए। ठीक, विकल्प बी इसमें आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, नेत्र लेंस होता है, नेत्र लेंस आभासी होता है। नेत्र लेंस कैसा होता है? नेत्र लेंस आभासी होता है। विकल्प ए इसमें आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? 25 सेंटीमीटर होती है। ठीक, विकल्प ए इसमें आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य के स्वस्थ नेत्र में प्रतिबिंब बनता है रेटिना पर। जो मनुष्य स्वस्थ होता है उसका प्रतिबिंब रेटिना पर ही बनता है। विकल्प सी सही है। ठीक, मनुष्य के स्वस्थ नेत्र में प्रतिबिंब बनता है रेटिना पर, विकल्प सी सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक उत्तल लेंस की क्षमता, एक उत्तल लेंस की क्षमता डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी होगी 50 सेंटीमीटर होगी। विकल्प बी सही है। एक उत्तल लेंस की क्षमता डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या अनंत होती है। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या अनंत होती है। विकल्प डी इसमें आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विक्षेपण के अंतर्गत प्रिज्म से गुजरने पर किस रंग के प्रकाश का विचलन अधिकतम होता है? विक्षेपण के अंतर्गत प्रिज्म से गुजरने पर किस रंग के प्रकाश का विचलन अधिक होता है? वो है बैंगनी। बैंगनी रंग का विचलन जो है सबसे अधिक होता है। ठीक है,
यहाँ पे वीडियो समाप्त होता है। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.